तो एक और महत्वपूर्ण प्रश्न है हमारे पास, वायु एक मिश्रण है, यौगिक नहीं क्यों? तो देखो, इस प्रश्न को हमको समझने के लिए फिर से हमको समझना पड़ेगा कि मिश्रण क्या होता है और यौगिक क्या होता है। तो अगर मिश्रण की बात करें ना तो मिश्रण में क्या होता है कि दो या दो से अधिक पदार्थ को किसी भी अनुपात में मिला दे तो मिश्रण का निर्माण होता है। इसमें अनुपात का ख्याल नहीं रखा जाता है, ठीक है। लेकिन यौगिक में बात करेंगे, दो या दो से अधिक पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में मिलाएँगे तो हमको यौगिक का निर्माण होगा। तो यहाँ पर देखेंगे जो हमारा हवा होता है ना, हवा जिसको हम लोग वायु बोलते हैं, प्रश्न हमारा क्या है, वायु एक मिश्रण है, यौगिक नहीं है। क्यों? हवा में जो है ना अलग अलग गैस होता है, जैसे कि हमारा ऑक्सीजन हो गया, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, इसके अलावा सल्फर डाइऑक्साइड हो गया, ये सारे गैस मौजूद होता है, ठीक है। इसके बाद हाइड्रोजन भी होता है कुछ अमाउंट में। तो ये सारे के सारे गैस जो है इस हवा में पाए जाते हैं। लेकिन क्या ये हवा में केमिकली एक दूसरे से जुड़े होते हैं, यानी रासायनिक रूप से एक दूसरे से जुड़े होते हैं? तो रासायनिक रूप से ये एक दूसरे से नहीं जुड़े होते हैं। क्योंकि देखो, एक साधारण सा उदाहरण बता रहे हैं हम। अगर तुम कैंडल लो, एक मोमबत्ती लो, ठीक है, एक मोमबत्ती को देखा है तुमने, एक मोमबत्ती लो और मोमबत्ती में आग लगाओ, तो मोमबत्ती में आग लगाओगे तो क्या होगा, मोमबत्ती जलने लगेगा, जाहिर सी बात है, जलेगा मोमबत्ती। अब मोमबत्ती का जलना क्या दर्शा रहा है कि हमारे आसपास में ऑक्सीजन है। और हमको पता है कि जब जब ऑक्सीजन किसी दूसरे पदार्थ से संयोग कर लेगा रासायनिक रूप से, तो ऑक्सीजन का प्रॉपर्टी खत्म हो जाएगा। ऑक्सीजन का प्रॉपर्टी क्या है कि वो दूसरे वस्तु को जलाने में सहायता करता है या जलने में सहायता करता है। अगर ये कैंडल हवा में जल रहा है, इसका मतलब हमारे आसपास में ऑक्सीजन है। तो ऑक्सीजन तो हवा में है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि उसमें कार्बन डाइऑक्साइड नहीं है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है। अब इसको कैसे बोल सकते हैं, पेड़ पौधा जो शोषण करता है वो उसको क्या जरूरत होता है, कार्बन डाइऑक्साइड की जरूरत होता है। तो इसका मतलब है हमारे आसपास में ऑक्सीजन भी है और हमारे आसपास में कार्बन डाइऑक्साइड भी है। मिश्रण क्या होता है, मिश्रण में जो भी मिश्रण के अवयव होता है, यानी कि जिन पदार्थों से मिलकर के मिश्रण बना होता है उसका गुण, उन पदार्थों का गुण उस मिस, मिश्रण में भी होता है, तो इसलिए इसको हम मिश्रण कहते हैं। जैसे कि मान लो कि हाइड्रोजन, इसमें क्या है, ऑक्सीजन भी है हवा में, कार्बन डाइऑक्साइड भी है। अब इस दोनों को हम लोग क्या, दोनों का प्रॉपर्टी हम क्या क्या कर सकते हैं, हवा में देख सकते हैं। इस वजह से हवा को हम लोग क्या बोल सकते हैं, मिश्रण बोल सकते हैं। क्यों? क्योंकि हवा में जितने भी गैसेज होते हैं वो क्या होता है, केमिकली एक दूसरे से नहीं जुड़े होते हैं, रासायनिक रूप से एक दूसरे से नहीं जुड़े होते हैं। सभी गैसों का अपना अलग अलग गुण कायम रहता है, इस वजह से हवा मिश्रण है। यौगिक नहीं है, क्यों नहीं है यौगिक? क्योंकि क्या होता है, यौगिक जब बनता है तो वो क्या होगा, रासायनिक रूप से संयोग होना चाहिए। दो या दो से अधिक पदार्थों का जब रासायनिक संयोग होगा तब यौगिक का निर्माण होगा। पहली बात, यौगिक के निर्माण में क्या होता है, जैसे कि हम मान लो C plus O two ये बना दिए हमने CO2 तो कार्बन और ऑक्सीजन के मिलने से बना कार्बन डाइऑक्साइड। लेकिन कार्बन क्या करता है? जलाता है। ऑक्सीजन का प्रॉपर्टी क्या है? जलने में सहायता करता है। और कार्बन डाइऑक्साइड की प्रॉपर्टी प्रॉपर्टी क्या है कि यह आग को बुझा देता है। तो यहाँ पर देखो कार्बन की प्रॉपर्टी और ऑक्सीजन की प्रॉपर्टी से बिल्कुल भिन्न है कार्बन डाइऑक्साइड की प्रॉपर्टी। तो यहाँ पर जो यौगिक का निर्माण होता है ना तो योग कहने का मतलब है यौगिक जिन पदार्थों से मिलकर के बना है और जो यौगिक बना हुआ है, जैसे कि यौगिक जो है कार्बन ऑक्सीजन से मिलकर के बना है, इसकी प्रॉपर्टी अलग है, इसका गुण अलग है, जबकि कार्बन डाइऑक्साइड का गुण अलग है। यानी कि यौगिक जिन पदार्थों से मिलकर के बना है उससे बिल्कुल ही अलग होता है हमारा किसका प्रॉपर्टी, जिन जो यौगिक हमारा बना है उसके, उसका प्रॉपर्टी। इसी तरह से यहाँ पर देखेंगे जल, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिलाने से क्या बनेगा? हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को मिलाने से जल बनता है। यहाँ पर देखेंगे हाइड्रोजन क्या है? जलने वाला है, ऑक्सीजन जलाने वाला है, यानी हाइड्रोजन क्या ज्वलनशील होता है, ऑक्सीजन जलने में सहायता करता है। लेकिन जल की प्रॉपर्टी क्या है? ये आग को बुझा देता है। तो यहाँ पर जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की प्रॉपर्टी है उससे बिल्कुल ही अलग यहाँ पर जल की प्रॉपर्टी है। लेकिन यहाँ में हवा में देखेंगे तो हवा में ऑक्सीजन भी है, कार्बन डाइऑक्साइड भी है, ठीक है। अब ऑक्सीजन के पास अपना प्रॉपर्टी है, वो जलने में सहायता करता है। कार्बन डाइऑक्साइड का अपना प्रॉपर्टी है, वो पेड़ पौधे के लिए काम में आता है। इस तरह से देखते हैं कि मिश्रण मिश्रण का जो भी गुण होता है वो हवा फॉलो करता है, जबकि यौगिक का जो गुण होता है वो हवा फॉलो नहीं करता है, हवा पालन नहीं करता है। इस वजह से वायु को हम लोग मिश्रण कहेंगे, यौगिक नहीं कहेंगे।